ओम बिरला को दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष चुने जाने पर राजस्थान के भाजपा कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर है। ओम बिरला लगातार दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष बनने वाले दूसरे और बीजेपी के पहले नेता हैं, जो लगातार दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष बने हैं। ओम बिरला का राजनीतिक सफर छात्र संघ चुनाव से शुरू हुआ था, जो कि लोकसभा अध्यक्ष तक पहुँचा है। छात्र संघ अध्यक्ष बनने के बाद वे सिर्फ एक बार चुनाव हारे थे। छात्र राजनीति में बिरला साल 1977 में आए थे। यहाँ से छात्र राजनीति से करियर की शुरुआत करने वाले ओम बिरला ने मेन स्ट्रीम की राजनीति की शुरुआत साल 2003 में कोटा सीट से विधानसभा चुनाव जीतकर की थी। ओम बिरला को आज ध्वनि मत से निर्विरोध लोकसभा अध्यक्ष चुन लिया गया। ओम बिरला के निर्वाचन क्षेत्र कोटा बूंदी में जश्न का माहौल है। बीजेपी कार्यकर्ता खुशियां मना रहे हैं। ओम बिरला के परिवार के सदस्य दिल्ली में ही हैं। इधर कार्यकर्ताओं ने आतिशबाजी कर और मिठाइयां खिलाकर जश्न मनाया। उधर बीकानेर में भी इस मौके पर भाजपा संभाग मुख्यालय में भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं ने पटाखे फोड़कर और एक दूसरे को मिठाई खिलाकर जश्न मनाया और बधाई दी। इस दौरान भाजपा प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य सत्य प्रकाश आचार्य, महामंत्री मोहन सुराना सहित भाजपा पदाधिकारी मौजूद थे। राजस्थान के ऊर्जा मंत्री हीरालाल नागर के आवास पर भी ओम बिरला के दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष चुने जाने की खुशी आतिशबाजी के साथ मनाई गई। मंत्री नागर ने इस दौरान PM मोदी का आभार जताया और बिरला को अध्यक्ष चुने जाने के फैसले को कोटा के साथ ही प्रदेश के विकास के नजरिए से अहम बताया।